हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे DCB बैंक पे। फ्रेंड्स, वैसे तो स्टॉक में काफ़ी गिरावट आ गई है, क्या अब यहाँ पे बाइंग का मूवमेंट बन रहा है? क्या यहाँ पे अभी और गिरावट आपको देखने को मिलेगी और क्या कुछ चार्ट हमें इंडिकेशन दे रहा है, डिटेल से समझेंगे। उससे पहले अगर पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन करो ताकि जब भी मैं जो वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। जैसे कि मैं अपनी हर एक वीडियो में आपको बताती रहती हूँ, अच्छे रिटर्न के बाद एक डीप आता है। यहाँ पे अगर आप चार्ट को वीकली पे करते हैं तो आपको पता चलेगा कि भाई स्टॉक ने अच्छे रिटर्न दिए, फिर एक डीप आया, फिर रिटर्न दिए, फिर एक डीप आया। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे वीकली चार्ट में तो यहाँ पे ये सपोर्ट है जो मैंने सपोर्ट जोन यहाँ पे बना रखी है ब्लू कलर से, आपको नजर आ रही होगी। यहाँ पे एक हैमर बनता हुआ नजर आ रहा है सपोर्ट के ऊपर, ये एक पॉजिटिव इंडिकेशन यहाँ पे हमें दे रहा है। कंफर्मेशन अगर आपको लेनी है तो नेक्स्ट वीकली कैंडल की ही कंफर्मेशन लेनी है। और मैं आपको बता दूं, जब हम वीकली चार्ट देखते हैं तो वीकली चार्ट हमें इंडिकेशन देता है एक लॉन्ग टर्म के व्यू से। ये नहीं एक शॉर्ट टर्म के लिए, हफ्ता दस दिन महीने के लिए नहीं, एक लॉन्ग टर्म व्यू आप ये कह सकते हो भाई छः महीने साल भर के लिए तो अच्छे रिटर्न यहाँ पे दे सकता है। अभी अगर हम वीकली की बजाय डेली टाइम फ्रेम पे देखें तो यहाँ पे सपोर्ट के ऊपर एक यहाँ पे कैंडल बनी है बुलिश मारूबोजू, तो इंडिकेशन यहाँ पे भी पॉजिटिव का दे रहा है। यहाँ पे अगर आपने देखा होगा एक यहाँ पे बना था, है ना, ये पैटर्न कंप्लीट होता हुआ नजर आ रहा है। सपोर्ट है जो कि है वन हंड्रेड इलेवन, तो यहाँ से सपोर्ट लेके मार्केट अप साइड जाने की पॉसिबिलिटी यहाँ पे अभी फ़िलहाल नज़र आ रही है। तो अगर आप यहाँ पे एंट्री लेते हो तो टारगेट आपका वन हंड्रेड ट्वेंटी फोर के आसपास का रहेगा। आप एक दो पॉइंट नीचे रख सकते हो, वन हंड्रेड आप ट्वेंटी टू का यहाँ पे टारगेट ले के रख सकते हो। उसके बाद अगर ब्रेकआउट होता है तो क्या कुछ टारगेट आपको देखने को मिलेंगे, तो उसके बाद रहेगा रेजिस्टेंस यहाँ पे वन हंड्रेड थर्टी टू का। अगर ये इसका ब्रेकडाउन कर देता है, अब नीचे के लेवल की बात कर लेते हैं वन हंड्रेड इलेवन का, तो फिर स्टॉक में भाई बहुत बड़ी करेक्शन आपको देखने को मिल सकती है। तो फिर ये स्टॉक आपको जाता हुआ नजर आएगा यहाँ पे वन हंड्रेड एट तक, ठीक है। फिलहाल देखो पॉजिटिव माहौल तो बनता हुआ नज़र आ रहा है, बट कंफर्मेशन आप ले लेना नेक्स्ट कैंडल की भी। और इन्वेस्टमेंट से पहले प्लीज़ खुद के एनालाइज ज़रूर कर लेना, क्योंकि इस वीडियो का motive only for education purpose है। मैं किसी को पर्सनल रिकमेंड नहीं करती कि आप स्टॉक में बाई करो, सेल करो या होल्ड करो।